Hello student, welcome to P V R study. मैं राजकुमार आपकी CTET मैथमेटिक्स के साथ। आज आप देखेंगे पार्ट नंबर इलेवन। क्लास थोड़ी छोटी होगी लेकिन आज क्वेश्चन ज़्यादा होंगे क्योंकि आज हम एक स्पेशल रूप से आपके लिए वीडियो बनाए हैं। आज लाइव नहीं है, लाइव में मज़ा नहीं आता, मुझे खुद नहीं संतुष्ट होता मैं तो आपको क्या बताऊं, क्योंकि हमारे पास अभी डिजिटल बोर्ड तो है नहीं, ये प्रॉब्लम हो जाती ना। चलो क्वेश्चन कह रहा है zero point zero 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 three two का होल और यहाँ पे क्या लगा जीरो पॉइंट फोर। देखो मैं सवाल एक बार फिर से मिला ले मिला लेता हूँ। यहाँ पे लगा है क्या फोर, नहीं यहाँ पे यार सिक्स लगा है, यही मैं कंफ्यूज था। ठीक है, ये क्वेश्चन है। अब ध्यान से देखो, एक बात मुझे बताओ कि बत्तीस को हम दो की घात के रूप में क्या लिख सकते हैं? अरे वही जैसे कि हम चार को दो का घात दो लिख सकते हैं, वैसे बत्तीस को दो का घात कितना लगा दें? आपको पता है पाँच लगा दें ना, करके देख लो, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस। तो भैया यहाँ पे अगर आप ध्यान दो पाँच अंक पे दशमलव है, कितने पे है? फाइव अंक पे पॉइंट है। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको जीरो पॉइंट टू, और इसको भी आप चेंज कर सकते हो क्योंकि जीरो पॉइंट सिक्स कब आता है आपको पता है? ये जीरो पॉइंट सिक्स तब आया होगा बच्चा जब ये छः बटा दस रहा होगा, दो तिहाई छः दो पंचे दस, तीन बटा पाँच रहा होगा, यानी इसकी घात हम तीन बटा पाँच लगा सकते हैं। इतना बात पक्की हो रही है, इतना आप फटाफट लिखो, जल्दी से करो। हाँ, अब क्या होगा, अब यहाँ आप एक बात ध्यान दो, कुछ इसमें गड़बड़ हो रहा है का? हाँ गड़बड़ हो रहा है। वो क्या हो रहा है? वो ये हो रहा है कि दो की घात पाँच तो हम सिर्फ बत्तीस की जगह लिख सकते हैं, सिर्फ बत्तीस की जगह। तो दो की घात पाँच तो पहले कर लो ना यार, इसको हटाओ पहले, <clears throat> ये तो ऊपर की घात है, ये तो बत्तीस के भी ऊपर है ना, तो पहले इसको दो की घात पाँच लगाओ, इतना ठीक है। आप देखो तीन बटा पाँच तो इसकी जगह पे मैं लिखूंगा ना ये, ठीक। अब भैया ये जीरो पॉइंट टू इसकी घात देखो, ये पाँच है, ये तीन बटा पाँच है। आपको पता है कि गुणा करने पे क्या होता है, घातें जुड़ती हैं, जुड़ती हैं कि घटती हैं, क्या होगा? लेकिन यहाँ पे जब गुणा होगा दोनों का अलग अलग तब ना, ये तो घात के ऊपर घात है तो गुणा होगा। तो सिंपल सी बात है, ये पाँच गुणा तीन बटा पाँच, पाँच से पाँच कट गया, मतलब फाइनल में जीरो पॉइंट टू का होल क्यूब आया। अब यार ऐसे देख लो, दो का क्यूब आठ होता है, एक अंक पर दशमलव है तो तीन बार क्यूब होगा तो तीन अंक पे हो जाएगा, यानी zero point zero zero eight आएगा इसका आंसर। फाइनल में अगर आप ऑप्शन देखोगे भाई साहब तो सी वाला सही होगा, है ना। कितना आसान, कितना कम समय में आ गया ना। देखो कॉन्सेप्ट सीख लो आप लोग, ट्रिकी मैथ मैं आपको अलग से दिखा दूंगा जिसमें सिर्फ ट्रिक बताऊंगा, तो आप कहोगे नहीं आप ट्रिक मत बताइए, आप रेगुलर पढ़ाइए, क्योंकि ट्रिक याद नहीं रहता एग्जाम में। इस वजह से आप अगर कॉन्सेप्ट याद करोगे तो जो मैं आपको सॉल्व करके बता रहा हूँ तीन मिनट में, आप इसे एक मिनट में कर लोगे। हाँ तीन मिनट वाला आप एक मिनट के अंदर कर लोगे।
देखिए अगला सवाल आपके सामने आ चुका है। आपकी टाइम की हम बिल्कुल पूरी परवाह करते हैं, इस वजह से हम सोचते हैं कि आप कम समय में ज़्यादा सवाल कर जाएं। देखिए अंडर रूट में है, इसको देख के घबराना नहीं, ऑप्शन इसी में से कोई होगा। हम इसको सिंपल में एक बार कैलकुलेशन करेंगे, मतलब सिंप्लीफिकेशन करेंगे। देखो कैसे, आ, यहाँ पे देखो इसको सबन को देखो जितने नंबर हैं इनको हम क्या कर सकते हैं, इनको हम तोड़ सकते हैं दो दो पार्ट में। तो हम इसी क्रम में लिख सकते हैं, आपको पता है कि ये नौ गुणे तीन लिख सकते हैं। क्या लिखेंगे, नौ गुणे तीन, चूँकि ये वर्गमूल के रूप में है कि घनमूल, वर्गमूल के रूप में है ना, तो हम जानते हैं तीन का घनमूल सत्ताईस होता है, लेकिन सत्ताईस का वर्गमूल नहीं हो सकता, ऐसा कोई एक पूर्ण नंबर नहीं होगा। तो हम इसे नौ गुणा तीन लिख सकते हैं। इसमें दो, फोर्टी एट को हम लिख सकते हैं भाई साहब सोलह गुणा तीन, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना। और आगे जगह नहीं हमारे में तो हम प्लस नीचे कर लेंगे, इधर बगल में जो करना है। इसको हम लिख सकते हैं उनचास गुणा तीन, क्यों, नौ त्रिक सत्ताईस के साथ हासिल आया दो और नौ चौक छत्तीस दो अड़तीस, तो कुछ गड़बड़ हो जाएगा यार। कितना होगा आप लोग बताओ जल्दी से। ये उनचास नहीं हो पाएगा, उनचास नहीं होगा क्या, एक सौ सैंतालीस है ना, नौ त्रिक सत्ताईस और तीन चौक बारह दो चौदह, ठीक तो है, मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा था। ठीक है, अब देखो क्या होगा। अब ये होगा नीचे, यहाँ पे हम अगला लाइन में चलेंगे। हमें पता है कि इसका जो वर्गमूल है नौ का वो तीन हो जाएगा, और तीन का आप गुणा कर दोगे चार में तो ये बारह हो जाएगा। अब कोई छोटे बच्चे तो आप हो नहीं, ये अंडर रूट तीन अकेला बचेगा, माइनस इसका वर्गमूल चार हो जाएगा, चार का दो में गुणा कर दोगे तो आठ हो जाएगा, अंडर रूट में सिर्फ तीन बचेगा। इसमें देखो प्लस ये सात बाहर आ जाएगा, चूंकि उनचास का वर्गमूल सात हो जाएगा, तीन बेचारा अकेले बच जाएगा। ये कहानी देखो क्या से क्या हो रही है, ध्यान से देखो, प्यार से देखो और देखते रहो। हाँ आगे क्या होगा भैया, जुड़ जाएंगे प्लस प्लस बारह सात उन्नीस, उन्नीस से ये घट जाएगा, कितना आ जाएगा ग्यारह, ग्यारह इंटू अंडर रूट तीन। आंसर है कहीं का? हाँ, option number D right. Okay, इसमें कोई डाउट है तो बता दो निसंकोच, जल्दी से लिख लो आप सभी, स्क्रीनशॉट ले लो। अगर आप इस वीडियो को ऐप में देख रहे हैं तो भैया नोट्स जरूर बनाएं, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, कहीं भी अगर कुछ भी थोड़ा सा गड़बड़ होता है वो तुरंत सही हो जाएगा। ठीक है, जल्दी करिए। देखिए दो सवाल हो चुके पाँच मिनट में, ढाई मिनट में एक सवाल। अगला सवाल ध्यान से देखिए, वीडियो को पूरा देखना भाई, कोई भी बच्चे इस क्लास को छोड़ के नहीं जाना यार, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। कह रहा कि ये जो क्वेश्चन दिया गया है देखने में बड़ा खतरनाक लग रहा है। थ्री अपान फिफ्टीन ए का पावर फोर बी का पावर सिक्स सी का power three into five upon nine A into B का पावर फाइव सी का पावर फोर, इसको डिवाइड किया गया, भाग का चिन्ह है, ten upon seven A square B C का क्यूब का मान क्या होगा। इसको सिंप्लीफिकेशन करोगे तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। बहुत सिंपल सा है, देखने में काफ़ी डर लग रहा है, बहुत ही भयानक लग रहा है ये। चलो देखो, इनको उतार लो जैसे भी है, जैसे भी है इनको इसी दशा में उतार लो बिना कोई छेड़छाड़ किए। ए का पावर फाइव बी का पावर सिक्स सी का power three into five upon nine A B का पावर फाइव ये फाइव है, हाँ, सी का पावर फोर। हमें पता है ये भाग में है, गुणा में होगा तो ये पलट जाएगा, आप सबको पता है ये पलट जाएगा। मैं क्वेश्चन एक बार फिर से मिला लेता हूँ। ये दस बटा ट्वेंटी सेवन है यार, ये पाँच बटा नौ ठीक है, ये भैया ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी सेवन ठीक है। अब ये गुणा का चिन्ह लगेगा, ये पलट जाएगा, सत्ताईस ऊपर चला जाएगा, लेकिन इधर साइड मेरे में जगह नहीं है तो मैं क्या करूँ, मिटा दूँ क्या? ऑप्शन तो आप देख ही लिए हो, चलो ठीक है, ऑप्शन तो आप लोग देख लिए हो, आप समझ गए इसमें से ऑप्शन क्या है। वीडियो बैक करके आप देख लेना ऑप्शन। आ, मैं इसको सिंपली आपको दिखा देता हूँ क्या होगा। ये पलट जाएगा तो सत्ताईस बटा दस और ये ए, देखो आप ध्यान देना, सत्ताईस बटा दस भैया पलटेगा तो ये सब नीचे आ जाएगा चूंकि ये ऊपर है जो ए वाला है, तो इसे आप चाहे तो ऐसे लिख लो समझने के लिए, इंटू ए का स्क्वायर बी और सी का क्यूब, नहीं तो ऊपर लिख दोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, नंबर का हिसाब करेंगे। नंबर का हिसाब में हम कई तरह से कर सकते हैं, जैसे देखो नौ से ये काट दो, नौ त्रिक सत्ताईस, चूँकि वो ऊपर है। अब ये तीन बचाना, इसको काट दो, तीन एक कम तीन, तीन पचे पंद्रह। पहले गिनती गिनती का हिसाब कर लो भाई, पाँच से पाँच कट गया, ये पाँच कट गया, एक ऊपर एक नीचे। आप देखोगे तीन बटा दस केवल बच रहा है, बाकी कहीं कुछ नहीं बच रहा, सब साफ हो गया। तो गिनती में हमारे पास सिर्फ तीन बटा दस बचेगा। अगर हम बात करें लेटर की, जो वेरिएबल्स हैं, यहाँ पर ए का स्क्वायर है और यहाँ पे अगर आप देखो भाई पूरा कंप्लीटली, तो ये ए का पावर फाइव है और ये वन है, यानी वन और ये क्या है पाँच, पाँच एक छः, और वो घात कितना है दो, ऊपर छः घात है नीचे दो है, कम हो जाएगी, छः में से दो गया चार, तो ए का पावर फोर बचेगा। हाँ, बी का देखो यहाँ पे छः घात है, यहाँ पे पाँच घात है, तो बी का घात ग्यारह होगा और ग्यारह में से यहाँ पे एक घात कम हो जाएगी तो बी का घात कितना आएगा दस। ध्यान से देखो, अगर कोई डाउट है तो निसंकोच बता देना, आ, बहुत ही केयरफुली देखो। अगला देखो क्या कहता है, अगला एक बचता है सी, सी का घात यहाँ तीन है, यहाँ चार है, टोटल सात घातें हो जाएंगी, सात में से तीन कम हो जाएगा तो बचेगा फोर। ये आपका हो गया फाइनल आंसर। कितना आसान था ना, कितना सिंपल है, देखने में कितना भयानक है। तो डियर स्टूडेंट, आज की ये क्लास यहीं पे खत्म होती है। आपने देखा नौ मिनट में आपने कितने क्वेश्चन कर लिए भाई, तीन क्वेश्चन कर लिए आठ मिनट में। पूरा क्लास देखने के लिए आपको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप इस क्लास को यूट्यूब पे डेमो के रूप में कहीं छोटी क्लास देख रहे हैं तो आप PVRstudy ऐप में कोर्स ज्वाइन करें, आपको बड़ी बड़ी लॉन्ग क्लास मिलेंगी, जल्दी से जल्दी पूरा कोर्स खत्म होगा, ट्रिक भी मिलेगा, एक सिस्टम से मिलेगा। एक बार फिर से आपको कोटि कोटि धन्यवाद। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। हाँ, चलते चलते एक बात और बता दें, अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, कमेंट करेंगे तो आपको रिप्लाई मिलेगा। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए।